दोस्तों नमस्कार, प्रणाम, अभिवादन स्वीकार करें। शुरू करते हैं आज की बड़ी खबरें। मध्य प्रदेश के सभी बावन जिलों की खबरें। यदि आपको खबरें पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और इसी प्रकार की खबरों के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। खबरें पूरी पाने के लिए वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा। कोरोना काल के दौरान देवी अहिल्या विश्वविद्यालय के 1100 विद्यार्थियों को 80 कंपनियों ने दिया है प्लेसमेंट, तो अच्छी बात है विद्यार्थियों के लिए। कोरोना काल में चिकित्सा क्षेत्र में सबसे ज़्यादा नौकरियाँ विद्यार्थियों की झोली में गिरी है। अस्पताल प्रशासन के विद्यार्थियों का कोर्स पूरा होने के बाद अस्पताल व मेडिकल क्षेत्र से जुड़ी लैब ने ज्वाइनिंग दी है और पैकेज भी अच्छा दिया है इन विद्यार्थियों को, तो अच्छी बात है, गुड न्यूज़ है। इंजीनियरिंग के नौ विद्यार्थियों को उन्नीस लाख पचास हज़ार और मैनेजमेंट के छात्रों को बारह लाख रुपए का सर्वाधिक पैकेज मिला है। तो इस प्रकार से एक लाख रुपए महीने से अधिक की सैलरी मिलेगी इन सभी को, तो अच्छी बात है। उज्जैन के महाकाल मंदिर में अगले माह फिल्म शूटिंग होगी। अक्षय कुमार और परेश रावल जी आएंगे और फिल्म की शूटिंग करेंगे। ज्योतिर्लिंग महाकाल मंदिर में सितंबर माह के पहले सप्ताह में फिल्म अभिनेता अक्षय कुमार और परेश रावल की film oh my God two की शूटिंग होगी। मंदिर के भीतर तथा आसपास के क्षेत्र में विभिन्न दृश्यों का फिल्मांकन किया जाएगा। बताया जाता है कि फिल्म की शूटिंग को लेकर मेकर्स ने अनुमति ली है प्रशासन से, तो इस प्रकार से अच्छी बात है। मध्य प्रदेश के रीवा और सागर संभाग में भारी बारिश की चेतावनी जारी की है मौसम वैज्ञानिकों द्वारा। मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक सागर, रीवा संभाग के जिलों में कहीं-कहीं भारी बारिश हो सकती है। भोपाल, उज्जैन, जबलपुर संभाग के जिलों में भी रुक-रुक कर तेज बौछारें पड़ सकती है। तो इस प्रकार से अभी प्रदेश में बाढ़ की स्थिति बनी हुई है, आप सभी ध्यान रखिएगा। मौसम विभाग के अलर्ट के अनुसार आप सभी सतर्क रहें। मध्य प्रदेश कैबिनेट में बड़ा फैसला लिया गया है। तबादलों को लेकर सीएम शिवराज सिंह चौहान की कैबिनेट में बड़ा फैसला हुआ है। तत्काल प्रभाव से लागू होगा यह फैसला। शिवराज कैबिनेट की अहम बैठक में मध्य प्रदेश में तबादलों पर तत्काल प्रभाव से रोक लगा दी गई है। मध्य प्रदेश में बाढ़ के कारण उपजे हालात को देखते हुए सरकार ने यह निर्णय लिया है। तबादला नीति के तहत शेष बचे हुए तबादलों को लेकर स्थिति सामान्य होने पर फिर से नई तारीख जारी की जाएगी। अर्थात जो अधिकारियों के तबादले होने थे अब उन्हें रोक दिया गया है। बाढ़ की स्थिति सामान्य होने के बाद ही नई तारीख का ऐलान होगा। उन तारीखों पर अधिकारियों का तबादला होगा। इस योजना से होगा पच्चीस सौ से ज़्यादा स्कूलों को लाभ, सरकार ने ऐलान किया है। जनपद से जिला पंचायत में जाएंगे प्रस्ताव। मध्य प्रदेश में नई योजना चालू हो रही है। मध्य प्रदेश में गोवर्धन योजना से साढ़े नौ हज़ार बायोगैस संयंत्र लगाने का लक्ष्य रखा गया है। इसके तहत पच्चीस सौ उनपचास स्कूलों में बायोगैस से मध्याह्न भोजन पकेगा। मध्याह्न भोजन कार्यक्रम के अंतर्गत दो सौ से अधिक छात्रों का मध्याह्न भोजन तैयार करने वाले पच्चीस सौ उनपचास स्कूलों में बायोगैस संयंत्र स्थापित किए जाएंगे। आवश्यकता एवं मांग के अनुसार सामुदायिक, सामूहिक एवं व्यक्तिगत बायोगैस संयंत्र स्थापित किए जाएंगे, जिससे मध्याह्न भोजन में लाभ होगा।
वहीं मध्य प्रदेश में आज अन्न उत्सव मनाया जाएगा। ये परंपरा अच्छी है। राज्यों में विधायक दल की तरह दिल्ली में सांसद दल की बैठक होने लगी है। मध्य प्रदेश के सांसदों की बैठक बुधवार को रखी गई, जिसमें मध्य प्रदेश के तमाम मामलों पर बात होगी और गरीब अन्न उत्सव योजना का भी प्रेजेंटेशन दिया जाएगा। अन्न उत्सव योजना के तहत प्रदेश के लाखों गरीबों को राशन किट दी जाएगी, जिसका प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वर्चुअली उद्घाटन करेंगे, जिससे आमजन को, गरीबों को लाभ होगा। हर मौसम में बदलता है भगवान विष्णु की प्रतिमा का रंग। बाघों के खौफ पर भी भारी श्रद्धालुओं की आस्था है। आप चलचित्र में देख सकते हैं, यह पूरी तरह से प्राकृतिक है। यह भगवान विष्णु की प्रतिमा है जो प्राकृतिक रूप से निर्मित की गई है। यह बात बांधवगढ़ के पहाड़ की है। बांधवगढ़ के पहाड़ के विभिन्न हिस्सों में भगवान के बारह अवतारों की छवियां पत्थरों पर उकेरी गई थी, लेकिन भगवान की यह शेष सैया पर्यटकों को विशेष आकर्षक में बांध देती है। यहाँ कच्छप स्वरूप और शेष सैया पर आराम की मुद्रा में भी भगवान विष्णु के दर्शन होते हैं, जो बहुत ही दर्शनीय है। खजराना गणेश मंदिर को फिर मिल सकता है स्वच्छ धर्म स्थल का दर्जा। इंदौर में स्थित खजराना मंदिर को भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण द्वारा नियुक्त एजेंसियों की ओर से किए जा रहे ऑडिट में खजराना गणेश मंदिर को सेफ भोग स्थल के रूप में एक बार फिर साफ और स्वच्छ परिसर और गुणवत्तायुक्त प्रसाद के लिए बेहतर धर्म स्थल का दर्जा मिल सकता है। इस मंदिर की खास बात यह है कि इस बार मंदिर में फूल, पत्ती और अन्य पूजा सामग्री की वेस्ट से खाद बनाने का प्लांट भी लगाया गया है। कोरोना महामारी को देखते हुए मंदिर परिसर में वैक्सीनेशन शिविर भी लगाया गया है। साथ ही शारीरिक दूरी का पालन करते हुए दर्शन कराए जा रहे हैं। तो इस प्रकार से बहुत सारी खूबियां हैं इस मंदिर में, इसलिए इसको स्वच्छ धर्म स्थल का दर्जा मिला है। इंदौर के मालवा की खूबसूरत वादियों में सत्रह महीनों बाद फिर से पटरियों पर दौड़ रही है हेरिटेज ट्रेन। लोगों में दिखाए उत्सव। आप इस ट्रेन से अपना सफ़र कर सकते हैं और इस बारिश में पर्यटन का लाभ ले सकते हैं। लंबे अंतराल के बाद एक बार फिर मऊ से पाताल पानी के बीच हेरिटेज ट्रेन का संचालन शुरू हो गया है। दरअसल कोरोना महामारी के चलते पिछले साल हेरिटेज ट्रेन को बंद कर दिया गया था, लेकिन अब रेल मंत्रालय के आदेश के बाद शुक्रवार से एक बार फिर हेरिटेज ट्रेन पटरी पर दौड़ने लगी है। इस ट्रेन के रूट में पर्यटक सतपुड़ा और विंध्याचल की पहाड़ियों का नज़ारा देखते हैं, साथ ही पाताल पानी के झरने को भी निहारते हैं। फिलहाल पर्यटक इस ट्रेन में जाने के लिए ऑनलाइन बुकिंग कर सकते हैं। यदि आपको इन वादियों का दर्शन करना है तो ज़रूर ऑनलाइन बुकिंग करें और इस पर्यटन का लाभ उठाएं। वहीं सीएम शिवराज सिंह चौहान ने प्रदेश में बाढ़ की स्थिति को देखते हुए कैबिनेट बैठक बुलाई और उन कैबिनेट बैठक में बड़े अहम फैसले लिए हैं। तो चलिए सुनते हैं सीएम शिवराज सिंह चौहान के फैसले।
चुनौती बड़ी लेकिन हौसला भी हमारा बड़ा है। हम डट के काम करेंगे।
एक जैसे जैसे परिस्थितियां सामान्य बनेगी, सर्वे का काम स्टार्ट करना है, रेवेन्यू, राजस्व विभाग, कृषि विभाग, जो हमारी टीम रहती है सर्वे की, क्योंकि कई जगह घरों का नुकसान भी है, कुछ फसलों का नुकसान भी है, पशु बहे उनकी जानकारी लेनी पड़ेगी। और ये सारी व्यवस्था में मुझे लगता है तत्काल एक तो अनाज के वितरण की व्यवस्था पर फैमिली 50 किलो जो प्रभावित हैं, जिनके घरों में पानी घुस गया, वो हम देने की व्यवस्था करेंगे। मंत्रीगण देख लें अपने यहाँ। हमारा जो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना का कार्यक्रम, इन जिलों में हम केवल ये वितरण करेंगे और हम कोशिश ये करेंगे कि वो 10 किलो के साथ 50 किलो और दे दें उनको। वहाँ कोई वैसा कार्यक्रम नहीं करेंगे हम बहुत समारोह पूर्वक जहाँ प्रभावित इलाका है वैसा नहीं करना है, लेकिन अनाज तो बांटना ही है हमको। बाकी जिलों में सब जगह कार्यक्रम होगा ही, लेकिन वहाँ अनाज वितरित करना और उसमें हम 50 के जी ऐड कर दें प्रभावित परिवार को 50 किलो और अगर हम अभी दे देंगे तो उनको काफ़ी तात्कालिक राहत मिलेगी। कुछ जगह आप पहल करें, एकदम संभव नहीं मैं जानता हूं, लेकिन क्या 50 किलो आटा दे सकते हैं हम उनको? जहां जहां ये संभव हो वहां 50 किलो आटा दे दें तो कम से कम रोटी की व्यवस्था, भोजन की व्यवस्था बन जाएगी। अभी तो वितरण का काम भी चल रहा है, लेकिन अंततः तो भोजन बनाने का काम करना पड़ेगा।
तो इस प्रकार से जानकारियाँ थी। यदि आपको जानकारियाँ पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि वे भी जानकारियों से अपडेट रहें और जानकारियों का लाभ ले सकें। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं सर अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।